हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज हम करेंगे February First Week के Important Current Affairs. जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत दिनों से लेक्चर्स में एक गैप था, तबीयत ठीक नहीं थी। लास्ट वीक ऑफ जनवरी जो आप लोगों को मिला वो भी बहुत मुश्किल से बनाया गया था। तो आहिस्ता आहिस्ता जैसे कि हेल्थ इंप्रूव कर रही है तो हम लोग अब वापस से ट्रैक पे आएंगे। तो आज हम करेंगे February First Week के Important Current Affairs. साथ ही साथ आपको बता दूं हमारी जो ऐप है वहां पे आप लोगों को डेली बेसिस पे Current Affairs के पीडीएफ जो है वो मिल जाते हैं। इसके अलावा हर एक वीक के एंड में आप लोगों का 60 टू 70 क्वेश्चंस का एक टेस्ट हमारी ऐप पे कंडक्ट करवाया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, ताकि आप उसको रिवाइज कर सके और आप लोगों को <coughs> चीजें जो है वो जल्दी से जल्दी याद रह सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं February चल रहा है और February में दो एग्जाम्स जो आपके हैं वो कंडक्ट हो चुके हैं, जिसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये Mock Test आप लोगों के हो चुके हैं। जेई सिविल के टेस्ट आपके शुरू हो गए हैं। Subject wise test, JE mechanical का टेस्ट मिला है। एफ डबल ए का Mock Test 16 आपको बहुत जल्द मिल जाएगा, जो कि अभी रिसेंट पैटर्न चल रहा है उसके अकॉर्डिंगली हमारी टीम बना रही है। क्वेश्चंस आपको जम्बड मिलेंगे। तो अगर आप लोगों को ये टेस्ट या कोई भी कोर्स खरीदना है तो ये सही टाइम है। आप लोगों को बता दूं शिवरात्रि जैसे कि आने वाली है तो आप लोगों को 20% डिस्काउंट हर एक कोर्स पे टेस्ट पे मिल जाएगा। और ये बहुत बड़ा डिस्काउंट है क्योंकि ऑलरेडी हमारे कोर्सेज की फीस 500 या 400 रुपये होती है। तो आप लोगों को वो मिल जाएगा। आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और अगर आप लोगों ने अभी तक ये नहीं लिया आप लोग ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अभी हाल ही में एक इंडियन आर्मी के द्वारा एक्सरसाइज करवाई गई है जिसका नाम है तोपची। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये एनुअल फायर पावर डेमोन्स्ट्रेशन होती है, ट्रेनिंग एक्सरसाइज होती है, जो कि किसके द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है, तो ये करवाई जाती है स्कूल ऑफ आर्टिलरी इन अभी रिसेंटली जनवरी 2023 के एंडिंग में ये करवाई गई थी, 29 जनवरी को। और यहाँ पे सबसे बड़ी चीज क्या है, यहाँ पे जितने भी वेपन्स जो यूज किए जाते हैं वो होते हैं हमारे मेड इन इंडिया। मैंने आपको इसके ऊपर पहले भी बहुत बार बताया कि डिफेंस सेक्टर जो हमारा है वो इस मेड इन इंडिया पे बहुत ज्यादा काम कर रहा है, क्योंकि हम लोग बहुत ज्यादा चीजें जो है डिफेंस में जो हमारी यूज होती है उसको हम लोग इंपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हमारा एक कोशिश है कि इंपोर्ट की बजाय क्यों ना हम इसको एक्सपोर्ट भी करना शुरू कर दें। एक्सपोर्ट कब होगा? जब वो हमारा मेड इन इंडिया होगा। और जिसमें सबसे बड़ा एक नाम अभी आप लोगों ने भी सुना होगा, न्यूज में भी बहुत ज्यादा था, उसमें एक नाम है ब्रह्मोस मिसाइल। और बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जो कि इंटरेस्ट शो कर रही है ब्रह्मोस को खरीदने के लिए। पहली कौन सी है जो खरीदेगी, वो है फिलीपींस। अब बात आती है इस क्वेश्चन के ऊपर, ये कहाँ पे करवाया गया है, तो ये कंडक्ट करवाई गई थी महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में अगर कभी पूछा जाए स्पेसिफिक्स कौन सी जगह थी, स्पेसिफिकली वो जगह क्या थी, उस जगह का नाम है दिव्याली, जहां पे ये मिलिट्री एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया गया था। और <coughs> एक्सरसाइज तोपची जो है इसमें यह भी पूछा जा सकता है कि क्या इसमें डिमॉन्स्ट्रेट किया जाता है, तो ये एनुअल फायर पावर जो है हमारी उसकी डिमॉन्स्ट्रेशन होती है, ट्रेनिंग एक्सरसाइज भी होती है। तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा, पहला पॉइंट ये काफी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता दूं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पोर्ट्स कैटेगरी की बात की जाए तो मैंने आपको काफी बार बताया है, स्पोर्ट्स में जब कभी भी विमेन की बात हो और उसमें भी किसकी बात हो, हमारी इंडियन टीम की बात हो, तो वहां पे ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। अभी हाल ही में अंडर 19 विमेन 2020 वर्ल्ड कप जो है वो हुआ है। इंडिया ने किस कंट्री को हरा के जीता है, तो इंडिया ने इंग्लैंड को हरा के ये वर्ल्ड कप जो है जीता है। इसी के साथ ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों बन जाते हैं, क्योंकि ये पहला ICC under 19 women world cup था। अब यहाँ पे एक नाम आप लोगों ने सुना होगा जो कि आपको पता भी होगा, अभी इंडियन टीम से भी खेलती है शिवाली वर्मा, लेकिन उनसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम एक और है यहाँ पे। अगर आपसे पूछा जाएगा कि player of the final match का अवार्ड किसको मिला था, तो वो मिला था तीतस साधु को। इनका नाम भी याद रखना, पेपर में पूछा जा सकता है कि किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, या फिर आपसे भी पूछा जा सकता है कि <coughs> शिवाली वर्मा किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। शिफाली वर्मा इंडियन टीम से भी खेलती है और अंडर 19 में भी ये टीम की कैप्टन थी। तो ये दोनों पॉइंट्स आप लोगों को पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। हाँ, यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि ये होस्ट किसने किया था वर्ल्ड कप। कई बार आपको डायरेक्ट इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि इसकी होस्ट कंट्री कौन सी थी, तो होस्ट किया गया था साउथ अफ्रीका के द्वारा, ठीक है। ये जो वर्ल्ड कप खेला गया था ये साउथ अफ्रीका में खेला गया था। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में जो मार्टियर्स डे है ये इसको हम लोग सर्वोदय डे से भी जो है जानते हैं। ये किस दिन मनाया जाता है? देखो इंडिया में दो दिन जो है मार्टियर्स डे मनाया जाता है। एक मनाया जाता है मार्टियर्स डे जिसको हम लोग शहीदी दिवस भी कहते हैं, ठीक है। ये आपका कब मनाया जाता है? एक तो आप लोगों को पता होगा कि जब भगत सिंह को फांसी हुई थी उस दिन को भी हम लोग मनाते हैं 23 मार्च को, ठीक है। और उसके अलावा जिस दिन महात्मा गांधी को गोली मारी गई थी उस दिन को भी हम लोग शहीदी दिवस के रूप में मनाते हैं। इस बार ये था सेवेंटी फिफ्थ एडिशन, यानी कि सेवेंटी फिफ्थ था। होता कब है? थर्टीएथ जनवरी को हर साल ये मनाया जाता है। तो ये दोनों पॉइंट्स याद रखना, मार्टियर्स डे दो बार मनाए जाते हैं। एग्जाम में ऐसा ना हो कि आपको 23 मार्च का पूछा और आप लोग सिर्फ 30 जनवरी का याद करके जाए। तो यहाँ पे याद रखना, सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह को जब किया गया था फांसी पे तब वो 23 मार्च था, उसको भी हम लोग मनाते हैं। और ये भी हम लोग 30 जनवरी को भी मार्टियर्स डे के रूप में ही मनाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी पर्सनालिटी ऐसी है इंडिया से जिनको रिसेंटली ऑनर किया गया है लाइफ टाइम अचीवमेंट ऑनर के साथ। 2023 एडिशन जो था India United Kingdom achievers honours का। देखो जब कभी भी इंडियन किसी को भी किसी बाहर के प्लेटफॉर्म पे या किसी कंट्री से मिलता है, यहाँ पे तो चलो इंडियन और यूनाइटेड किंगडम अचीवर्स ऑनर दिया गया है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे आप लोगों ने देखा होगा जिन आ, कई सारे लोग आ, हम लोगों ने करंट अफेयर्स में भी डिस्कस किए हैं जिन्हें अवार्ड्स मिलते हैं किसी कंट्री के बेस्ट सिटीजन का अवार्ड हो गया, ये इस तरीके के, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। तो यहाँ पे जो दिया गया है ये दिया गया है former prime minister doctor Manmohan Singh को। आप इनकी फोटो भी यहाँ पे देख सकते हैं। <coughs> मनमोहन सिंह को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं और भी बहुत सारे कैटेगरीज में दिए गए थे अवार्ड, लेकिन लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड जैसे मनमोहन सिंह को मिला है, वैसे ही एक अवार्ड इसमें मिला था लिविंग लेजेंड का अवार्ड। वो किसे दिया गया है? वो दिया गया है लॉर्ड करण बिलीमोरिया को, ठीक है। इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वैसे तो इंपॉर्टेंट यहाँ पे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड ही है, बट आप लोग ये भी याद रख लीजिएगा, ये भी अगर आपसे पूछा गया तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आ, इसके अलावा और एक और चीज आपको बता दूं, जो सबसे अब तक का खराब एक फाइनेंशियल क्राइसिस आप इसको कह सकते हैं, जो 1991 में आया था, उस समय इंडिया को बाहर निकालने का, जब हमारे फॉरेन रिजर्व बहुत कम बच चुके थे, उस समय जिसने सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था वो भी मनमोहन सिंह ही है। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उस टाइम उस टाइम पे भी बहुत आ, एक बेहतरीन रोल प्ले किया था। आपको अगर जरूर टाइम मिलेगा तो एक बार पढ़ना कि किस हालात से इन्होंने यहाँ से चीजों को बाहर निकाला था, आप लोगों को बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में Asian world water bird census हुआ है, जिसको कि एंडिंग जनवरी में कंडक्ट करवाया गया था। किस स्टेट में, जिसमें 52 एवियन स्पीशीज जो है वो ऑब्जर्व करी गई थी। देखो ये जो है ये करवाया गया था लद्दाख में। पहला पॉइंट तो आपको ये बता दूं। इसके अलावा आपको बता दूं, आज ही सुबह ही जब मैं लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं, जो गवर्नर हैं वो काफी सारी जगहों के चेंज हुए हैं। तो लद्दाख के पहले थे आर के माथुर, ठीक है, आर के माथुर थे, अब यहाँ पे चेंज हो चुके हैं। अब लद्दाख के गवर्नर अगर आपसे पूछा जाएगा तो उनका नाम है बी डी मिश्रा, ठीक है। ये पहले किस जगह से थे? तो ये थे जो ये थे हमारे अरुणाचल प्रदेश से, लेकिन अब ये है हमारे लद्दाख के गवर्नर बने हैं। लद्दाख की अगर मैं बात करूं, लद्दाख ने सिक्किम के साथ एक एमओयू साइन किया है ताकि उसको ऑर्गेनिक स्टेट बना दिया जाए। कब तक? 2025 तक, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीजें याद रखना, कई बार पेपर में ये भी पूछा जा सकता है, अगर आपको लोकल करंट अफेयर्स के पूछा जाए तो यहाँ पे याद रखना। अब ये जो सेंसिस है, इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, एशियन वाटर बर्ड सेंसिस 2023 का, ये किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये कंडक्ट करवाया गया था हिमालय प्रोजेक्ट के under. Department of wildlife protection of Ladakh ने इसमें कोलैबोरेट करा था। तो बस इतना याद रखिएगा कि जो 52 एवियन स्पीशीज है वो लद्दाख में ऑब्जर्व करी गई है। नेक्स्ट बात है, the Indian coast guard day was observed across India. First February को ये मनाया जाता है to commemorate its dash raising day. तो इस बार कौन सा रेजिंग डे था इंडियन कोस्ट गार्ड का? तो देखो इंडियन कोस्ट गार्ड ने अपना फोर्टी सेवेंथ राइजिंग डे जो है वो मनाया गया है यहाँ पे, आ, पहला पॉइंट। इसके अलावा दूसरी चीज याद रखना है कि ये मनाते कब है हम लोग, तो ये मनाते हैं हम लोग फर्स्ट फरवरी के दिन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है पेपर में, तो ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। अभी हाल ही में ये मैंने हमारे इंस्टाग्राम पे भी जो ये बेसिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड न्यूज़ होती है वो हम हमारे इंस्टाग्राम पे भी डाल देते हैं। अगर आप लोगों को हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है तो आप वहाँ पे कर सकते हैं। वहाँ सर्च करिएगा triple S underscore Sumit Puri, वहाँ पे आपको बहुत सारे इस तरीके के न्यूज़ जो है वो फोटोज़ की फॉर्म में देखने को मिल जाते हैं। तो अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश जो थी स्टेट, इसके जो सीएम हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी, इन्होंने पहले कहा था कि हमारी तीन कैपिटल्स होंगी, जिसमें तीन नाम थे अमरावती का, विशाखापट्टनम का, ठीक है, और तीसरा नाम आप लोग बताइएगा किसका था। तो यहां पे आपको बता दूं, पहले इनकी तीन कैपिटल्स थी, लेकिन अब इन्होंने वापस से क्या कर दिया, इन्होंने डिक्लेयर कर दिया है कि विशाखापट्टनम जो है वो हमारी ऑफिशियल कैपिटल होंगी। तो आप लोगों का काम थोड़ा सा आसान कर दिया। पहले आप लोगों को सब याद रखना पड़ता था जुडिशियल कौन सी है, लेजिस्लेटिव कौन सी है, तो अब आपको बस एक याद रखना है कि इन्होंने डिक्लेयर किया है कि आंध्र प्रदेश की कैपिटल है विशाखापट्टनम। बहुत सारे बच्चे हैदराबाद से कंफ्यूज कर जाते हैं। देखो हैदराबाद थी पहले, लेकिन हैदराबाद जब से तेलंगाना अलग हुआ है तो तेलंगाना की ऑफिशियल कैपिटल जो है वो हैदराबाद है। अब आंध्र प्रदेश की कैपिटल जो है वो विशाखापट्टनम है। आपको बस इतना याद रखना। अब आपको ये याद रखना कि लेजिस्लेटिव कौन सी थी या जुडिशियल कौन सी थी। पहले मैं आपको बट वो भी बता देता हूं कि अगर कभी पूछा जाए तो आपको याद रहे। पहले इनकी जो कैपिटल थी विशाखापट्टनम, वो आती थी एग्जीक्यूटिव कैपिटल, ठीक है। अमरावती थी, अमरावती आ जाती थी यहाँ पे आपकी लेजिस्लेटिव जो कैपिटल थी, और इसके अलावा थी तीसरी कुरनूल, कुरनूल आ जाती थी आपकी जुडिशियल कैपिटल। तो यहाँ पे याद रखना, ये 2019 में किया गया था। उसके बाद अब जाके यहाँ पे इन्होंने ये चेंज कर दिया है कि जो तीन कैपिटल्स है वो नहीं होंगी, एक ही कैपिटल होगी, तो वो होगी आपकी विशाखापट्टनम। इसके काफी एक पिटिशन भी फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें चैलेंज किया गया था हाई कोर्ट, बहुत लंबा ये चला था। अब फाइनली आपको बस इतना याद रखना है। नेक्स्ट पर आते हैं। हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने लॉन्च करा है आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम। अब इस प्रोग्राम में क्या होगा? इस प्रोग्राम के तहत सेफ्टी और सिक्योरिटी दी जाएगी सेवन फोर्टी सिक्स कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में, जो कि केजीबीवी के नाम से भी जाना जाता है। ये एक बेसिकली एक ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा, आरोहिणी इनिशिएटिव ट्रेनिंग प्रोग्राम। ये किसके द्वारा किया गया है? ये उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा किया गया है। जो सीएम है वहां के योगी आदित्यनाथ, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हैं, इन्होंने ऑफिशियली डिक्लेयर करा था कि एक कैंपेन चलाया जाएगा। अब यहाँ पे इस कैंपेन का मेन मोटिव क्या था या मेन एम क्या है, तो यहाँ पे ये कहा गया है जितनी भी अंडर प्रिविलेज सेक्शन आ जाती है वहाँ पे जितनी भी वहाँ से लड़कियाँ हैं या डॉटर्स हैं जो आती हैं, उनको आत्मनिर्भर बनाया जाए, और ताकि जो लड़कियां आती हैं उनको भी इतना एनेबल किया जा सके ताकि वो अपनी आवाज़ उठाएं अपने हक के लिए। तो ये चीज़ें याद रखना, ये किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है अभी? तो वो है आनंदीबेन पटेल। मैं एक बार लिस्ट में चेक कर लेता हूँ कहीं वो तो चेंज नहीं हुए, तो नहीं, वो अभी भी आनंदीबेन पटेल ही हैं। तो आपको बस इतना याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की अगर मैं बात करूं, एंडिंग जनवरी में ही वापस से एक चीज हुई थी, Union Ministry of Port Shipping and Waterways and AYUSH के द्वारा सर्बानंद सोनोवाल जो इस समय है, उन्होंने होस्ट किया था मी दाम मी पिही फेस्टिवल न्यू दिल्ली में। अब कौन सी ऐसी स्टेट है जिसका ये एनुअल फेस्टिवल है? तो देखो आपको मैंने एक चीज बताई थी, जब कभी भी आपको वर्ड दिखेगा ना मो, वहां पे आप लोग आंखें बंद करके आंसर मार्क कर देना ओडिशा। मो का मतलब क्या होता है ओडिसी में? उसका मतलब होता है मेरा। लेकिन ये जो मी है ये क्या है? तो अगर <coughs> तो अगर आपको कभी पूछा जाए ये कहाँ का है, तो ये जो मी दाम मी फई फेस्टिवल था ये असम का फेस्टिवल है। तो यहाँ पे मो जब कभी भी कहीं पे दिखेगा आप, क्योंकि ओडिशा ने निकाली थी मो भारत, मो, बहुत सारी इस तरीके की स्कीम्स निकाली थी जिनके स्टार्टिंग में मो लगा दिया गया था, तो वो आपकी ओडिशा की है। ये जो मी आ जाता है यहाँ पे मी दाम, तो यहाँ से आप लोग इसको लिंक भी कर सकते हैं या याद रख सकते हैं, असम के द्वारा ये किया गया है, ठीक है। तो ये याद रखना, असम का एनुअल फेस्टिवल है। आ, इसको इनॉग्रेट किसने किया था या होस्ट किसने किया था, तो वो किया गया था सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा, जो इस समय हमारे port shipping and waterways minister भी हैं और साथ ही साथ आयुष मिनिस्टर भी हैं इस समय। तो, तो यहाँ पे ये याद रखिएगा, ये हर साल मनाया जाता है असम में ही, पूरे असम में मनाया जाता है। मी आ, आ, का मतलब जो होता है, अगर मैं आपको इसका भी थोड़ा सा एक्सप्लेन ज्यादा कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। आ, मी दाम मी फही का मतलब क्या होता है, तो मी का मतलब आ जाता है आपको ऑफरिंग्स, ठीक है। दाम का मतलब आ जाता है एंसेस्टर्स, और लास्ट वाला जो आप फही दिख रहे हैं वो आ जाता है गॉड, ठीक है। तो यहां पे बस इतना याद रखिएगा, आप लोगों को ये नहीं भूलेगा एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तो। नेक्स्ट बात है, which state government has recently signed an MOU with Patanjali Foods Limited for development and area expansion under palm oil cultivation. अब यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन पूछा जाए कि किसके द्वारा ये किया गया है अभी हाल ही में, आ, तो ये किया गया है नागालैंड की सरकार के द्वारा। नागालैंड ने अभी हाल ही में पतंजलि के साथ ये किया है, ठीक है। पतंजलि और नागालैंड मिलके अब यहाँ पे आ, कोशिश करेंगे कि एरिया एक्सपेंशन हो अंडर पाम ऑयल कल्टीवेशन का, तो यहाँ पे इसको याद रखना। एक प्रॉपर एमओयू साइन किया गया है डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर जो नागालैंड के उनके द्वारा और पतंजलि के जो हेड है इनके द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में आ, देखो वापस से ये क्वेश्चन जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको पेपर में देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, हो सकता है रिसेंटली वाले में ना हो या फिर थोड़ी देर बाद जो एग्जाम्स हो उसमें पूछा जाए।
पहली फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है इक्वेटोरियल गिनी की। तो वहां अगर पूछा जाए कि कौन है तो यहाँ पे इनका नाम याद रखना, मैनुला रोका बोटे जो है ये पहली प्राइम मिनिस्टर बनी है, फीमेल प्राइम मिनिस्टर बनी है। तो इसीलिए आप लोगों को पता है कि ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, अपने आप ही ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आ जाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फॉर्मर इंडियन प्लेयर थे परिमल दे, जिनका निधन हो गया है। आपसे पूछा जाएगा दो तरीके से, पहला पूछा जा सकता है कि परिमल दे जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है किस स्पोर्ट से रिलेटेड थे, तो ये आपको बता दूं ये फुटबॉलर थे। इसके अलावा ये भी पूछा जा सकता है कि परिमल डे को एक और नाम से जाना जाता था, वो क्या था, तो वो है जंगला दा। तो यहाँ पे ये दोनों चीजें याद रखना, वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते थे, बहुत ही फेमस अपने टाइम पे फुटबॉल प्लेयर भी थे ये। तो इनको यहाँ पे दो चीजें याद रखना आप लोग, पहला कि ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, दूसरा इन्हें किस नाम से जाना जाता है। तो ये दोनों आपसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, the last heroes foot soldiers of Indian freedom, अभी हाल ही में एक बुक लॉन्च हुई है, इसके ऑथर कौन है? देखो अभी हाल ही में जो बुक आ, की गई है लॉन्च, जिसका नाम है the last heroes foot soldiers of Indian freedom, तो ये किसके द्वारा की गई है? ये इंडिया के आ, एक बहुत ही फेमस जर्नलिस्ट है, इनका नाम क्या है तो आपको बता दूं, फाल्गुनी साईनाथ। इन्होंने भी हाल ही में इसको किया है, इन्हें पी साईनाथ के नाम से भी जाना जाता है। तो इनके द्वारा ये भी हाल ही में बुक जो है वो लॉन्च की गई है। आ, इसको याद रखना। आ, इस बुक में काफ़ी सारी चीज़ें जो है जिसको हाईलाइट की गई है, किस तरीके से कॉमन पीपल ने उस समय हीरोइक एक्टिविटीज़ में पार्ट लिया था, आ, किस तरीके से ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट चीज़ों को किया था। तो यहाँ पे आप लोगों को ये सब देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में United Nation World Wetland Day जो मनाया गया, ये अभी रिसेंटली पेपर में भी पूछा गया था Jkpsci के कि कब मनाया जाता है, तो आपको बता दूं ये आपसे शायद से जेकेएस में भी पूछा गया था, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है, बट इस तरीके के क्वेश्चन पहले भी दो बार मैं देख चुका हूं। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है सेकेंड फरवरी को। इस बार इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी वेटलैंड रिस्टोरेशन। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपको ये याद रखना है। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पेपर में पूछा जा चुका है, इसका मतलब ये नहीं कि पूछा नहीं जाएगा, जो ऑलरेडी पूछे जाते हैं वो आप लोगों को एक आइडिया लग जाएगा कि कितने ज्यादा है। आ, तो यहाँ पे याद रखना इसके। हाँ, अगर हम बात करें जो थीम है ये भी चेंज होती है बार बार। अब यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग जो थीम है वो अलग है थोड़ी सी, 2023 वेटलैंड की वो क्या है मैं आपको बता देता हूँ। अकॉर्डिंग टू यूएन अगर कभी आपसे पूछा जाए तो वो याद रखना, वो है रिवाइव एंड रिस्टोर। वैसे तो रिस्टोरेशन ही आप याद रखना, आपको स्ट्राइक कर जाएगा।
डिग्रेडेड वेटलैंड्स। ठीक है, यहाँ पे बस इतना याद रखना, आपको ये अगर पूछा गया तो आप करेंगे। हाँ, इसके अलावा एक चीज याद रखना, टोटल इंडिया में कितनी रामसर साइट्स हैं, अब ये आपका होमवर्क है। ठीक है, रामसर साइट्स हमारे यहाँ बड़ी है, पंद्रह अगस्त तक टारगेट था कि इसको बढ़ाएंगे, पचहत्तर करने का कोशिश की गई थी और पचहत्तर हो भी गई है। आपके लिए होमवर्क है, आपको बताना है कि जे एंड के में टोटल कितनी और उनके नाम क्या क्या है, ये आपका होमवर्क है आज का। ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना जे एंड के में टोटल रामसर साइट्स कितनी है। और दूसरा क्वेश्चन जो भी रिसेंटली पूछा गया था, सबसे ज्यादा किस स्टेट में रामसर साइट्स है, ये दोनों क्वेश्चन आपके ऊपर छोड़ता हूं क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं। नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में एक व्हाट्सएप के द्वारा चैटबॉट जो है आ, वो रिसेंटली डेवलप किया गया है Delhi commission for protection of child right DPC DCPCR के द्वारा, जिसमें टू वे कम्युनिकेशन होगी between the people and the child rights panel. तो इसका क्या नाम रखा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जो आप लोग कहते हैं ना कि साइंस एंड टेक में हम लोग क्या पढ़े, साइंस एंड टेक में आपको ये चीजें भी पूछी जा सकती हैं। तो क्या अभी हाल ही में किया गया है, देखो जो दिल्ली के डेप्यूटी सीएम है इस समय मनीष सिसोदिया, इन्होंने लॉन्च किया है अभी हाल ही में। नाम क्या है इसका, इसका नाम है बाल मित्रा। बाल मित्रा किया गया है, एक हेल्पलाइन नंबर भी दी गई है, अगर आप में से कोई दिल्ली से है तो आप लोग भी ये नोट कर लीजिएगा, nine three double one double five one three nine three, तो ये नंबर है। बट आप लोग बस इतना याद रखिएगा, आप इस पर व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो और यहाँ पे टू वे कम्युनिकेशन जो है वो होगी आपकी और चाइल्ड राइट पैनल के बीच में। अब ये किया क्यों जाता है, कभी आपसे अगर इंटरव्यू में पूछा जाए, आप कभी किसी इंटरव्यू में जाएं कि इन सब चीज़ों का एम क्या है, इसका मेन एम ये है कि इसको एक्सेसिबल बनाया जाए एक एफिशिएंट वे में, एक रिस्पॉन्सिव वे में, ताकि जो चिल्ड्रंस हैं उन लोगों को भी जो हाई रिस्क पे रहते हैं उन लोगों को भी पता चल सके कि उनके हक क्या क्या है। तो यहाँ पे ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ऐसी है जिसने लॉन्च करी है Ladli Behna scheme to provide one thousand per month to women from financially poor backgrounds. अब यहाँ पे ये जो स्कीम लॉन्च की गई है ये किसके द्वारा की गई है, ये एमपी के जो सीएम है शिवराज सिंह चौहान, इनके द्वारा करी गई है। एक हजार रुपए दिए जाएंगे हर वुमेन को जो कि फाइनेंशियली थोड़े बैकग्राउंड पुअर बैकग्राउंड से आती है। इसके अलावा खेलो इंडिया भी आपके इस समय जो है चल रहे हैं गेम्स, कहाँ पे चल रहे हैं, वो भी चल रहे हैं आपके मध्य प्रदेश में। ठीक है, खेलो गेम्स का कौन सा एडिशन है जो इस समय चल रहा है, ये आपका होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। <coughs> लाडली बहना जो है कोशिश की जाएगी कि बारह हजार रुपये पूरे साल में मिले, ताकि जो भी लड़की फाइनेंशियली पुअर बैकग्राउंड से आती हैं या जो भी विमेंस वहाँ से विमेन बिलोंग करती हैं, वो लोग कुछ अपनी लाइफ में यहाँ पे चीज़ों को अपनी बेसिक जो नीड्स हैं उनको यहाँ से पूरा कर सकें। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट यूटी ऐसी है जिन्होंने लॉन्च करा है मेरो सुख मेरो सं, संताती। अब यहाँ पे देखो जब वर्ड आता है मेरो तो यहाँ से इतना आप लोगों को पता चल जाएगा कि अगर मैं इंडिया का मैप बनाऊं इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है मेरो। एक बार अगर कभी रैंडम गेस भी करना हो तो कहाँ पे देखने को मिलेगा, इस इस साइड आपको देखने को मिलेगा। हमारे इंडिया की खासियत ही ये है, जो भी हमारी स्टेट और यूटीज आमतौर पे जो स्कीम्स लॉन्च करती हैं वो अपनी मातृभाषा में करने के, यानी कि जो स्टेट की रीजनल लैंग्वेज है उसमें करती है। जैसे मो हम लोगों ने देखा ओडिशा करता है, आज हम लोगों ने मी एक देखा जो ऑफरिंग्स होती हैं वो असम के द्वारा की जाती हैं, जो भी रिसेंटली हुआ। अब यहाँ पे मेरो आया है। अब मेरो से मुझे जहां तक लगता है दो जगहें हैं जहां पे देखा बोलने को बोलने के लिए मिलता है, उसमें एक आपका सिक्किम आ जाता है और एक आपका आ जाता है यहाँ पे वेस्ट बंगाल। इन जगहों पे अगर ऑप्शनल एलिमिनेशन से जाओगे तो यहाँ से ऑप्शन ये दो हट जाएंगे। इसके बाद लक है अगर आप कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या है, मेरो रुख मेरो शरणार्थी, यानी कि plant a tree leave a legacy, इस इनिशिएटिव का नाम है, ताकि हर एक जो बच्चा पैदा होता है उसके लिए सौ ट्रीज जो है वो प्लांट किए जाए। तो ये बहुत ही एक अच्छा इनिशिएटिव है जो किया गया है सिक्किम में। यहाँ पे भी हाल ही में इन्होंने किया है, तो याद रखना ये किया गया है सिक्किम के द्वारा। दूसरी चीज, जो सिक्किम के सीएम है, क्या नाम है उनका, उनका नाम है प्रेम सिंह तमांग। इन्होंने कहा है ताकि ये जो है ये सीडिंग्स देंगे, जितने भी नए पेरेंट्स होंगे उनको देंगे ताकि वो प्लांट करें सौ ट्रीज को। तो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी कंपनी ऐसी है जिन्होंने इंट्रोड्यूस करा है drone technology in coal mines by launching Vihangam. Vihangam एक वेब पोर्टल बनाया गया है, वेब बेस्ड पोर्टल बनाया गया है। किसके द्वारा किया गया है ये? तो ये किया गया है, देखो कोल इंडिया की एक आर्म है एमसीएल, जिसका नाम है महानदी कोल फील्ड लिमिटेड, इन्होंने किया है। इसके अलावा इस क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने भी पढ़ लिया होगा कि अभी बहुत एक भंडार मिला है लिथियम का, तो ये कहाँ पे मिला है? ये मिला है जम्मू और कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में कहाँ पे? रियासी में, जो रियासी डिस्ट्रिक्ट है जम्मू कश्मीर में, वहां पे मिला है ये लिथियम। और लिथियम एक की कंपोनेंट है जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनते हैं उनकी बैटरीज के लिए। तो ये अगर चीज जो कही जा रही है, जिसमें बहुत सारे अमेरिका से भी जो उनके साइंटिस्ट हैं वो भी यहाँ पे विजिट करने के लिए आ रहे हैं कि ये वाकई में सच है या नहीं। अगर ये चीज़ सच होती है तो यहाँ पे इंडिया फ्यूचर में जो वैसे प्लान कर रहे थे, क्योंकि हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस किया है, एक तो रिन्यूएबल एनर्जी को लेके, उसके अलावा हम लोग देख रहे हैं कि किस तरीके से कैसे ग्रीन हाइड्रोजन को लेके इंडिया इस समय फोकस कर रहा है, और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे भी किस तरीके से स्ट्रेस दे रहा है। एक बहुत ही बड़ी लीड यहाँ पे अपने आप मिल जाएगी आ, इंडिया को, अगर ये चीज यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलती है। तो चलिए ये फिलहाल याद रखिएगा। इसके अलावा विहंगम पोर्टल लॉन्च किया गया है महानदी कोलफील्ड्स लिमिटेड के द्वारा। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी इंडियन कंपनी है जिन्होंने इंक्लूड करा है list of world most admired companies में बाय फॉर्च्यून मैगजीन के द्वारा, ये भी हाल ही में आया था। तो कौन सी ऐसी है कंपनी जिसको वर्ल्ड की मोस्ट एडमायर कंपनी जो है उसमें मिला है टॉप का स्थान या जिसको इंक्लूड कर दिया गया है, तो उसमें आपको बता दूं इंडिया से है यहाँ पे टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलती है। नहीं, टॉप नहीं किया, वो इस लिस्ट में आई है। आ, इंडियन कंपनी जो है, आ, अगर पूछा जाए टॉप किसने किया है तो टॉप इसको किया है एप्पल के द्वारा। और आप लोग यहाँ पे सोच के थोड़ा सा हैरान हो जाएंगे कि ये लगातार सिक्सटींथ ईयर कंसेक्यूटिवली इन्होंने यहाँ पे टॉप किया है। सेकंड पोजीशन पे टाई था किस किस के बीच में, एक तो था आपका अमेजॉन और दूसरा था आपका माइक्रोसॉफ्ट के बीच में। बट यहाँ पे अगर पूछा जाएगा कि टॉप किसने किया, यानी कि वर्ल्ड की मोस्ट एडमायर्ड कंपनी कौन सी है, तो वो है एप्पल, तो जिसको ये अवार्ड मिला है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं, according to the global leader approval survey जो रिसेंटली रिलीज किया गया है मॉर्निंग कंसल्ट इन फरवरी 2023 में, who has become the most popular leader in the world for the second consecutive year with 78% approval rating। तो अभी हाल ही में जो है लगातार दूसरे साल भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो इस लिस्ट में टॉप किए गए हैं। तो यहाँ पे ये भी याद रखना। लेकिन कई बार क्या होता है, कई बार ये पूछा जाता है कि ये जो रिपोर्ट आई है ग्लोबल लीडर अप्रूवल, ये सर्वे किसके द्वारा रिलीज किया गया, तो आपको ये भी याद रखना है कि ये मॉर्निंग कंसल्ट एक यूएस बेस्ड कंसल्टिंग फर्म है, इन्होंने किया है। इसके अलावा अगर हम बात करें, आप लोगों ने भी नाम सुना होगा हिंडनबर्ग के बारे में, इन्होंने भी अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश की है किसके अगेंस्ट, अदानी जो ग्रुप ऑफ कंपनीज है उनके खिलाफ। तो ये चीज़ भी अपडेटेड रहिएगा, पढ़िएगा क्या क्या चीज़ें हुई हैं, किस तरीके से ये किया है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे जो है आप लोगों ने इनके शेयर्स में भी प्राइस फॉल करते हुए देखा था। और ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये हिंडनबर्ग कंपनी कहाँ की है, क्योंकि बहुत सारी जो है रिसर्च करती आ रही है। अब नेक्स्ट पे आते हैं, हाँ हाँ यही क्वेश्चन जो आप लोगों को बताया था अभी हाल ही में जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स के अनुराग सिंह जी, इन्होंने हाल ही में एलजी जो है जम्मू कश्मीर के मनोज सिन्हा के साथ मिलके मैस्कॉट जो है, थीम सॉन्ग, जर्सी, ये सब लॉन्च करी है खेलो इंडिया विंटर गेम्स के लिए। अगर आप जम्मू से हैं तो आप लोगों ने भी बहुत जगहों पे इस तरीके से बैनर पोस्टर्स लगे हुए, होर्डिंग्स लगे हुए देख लिए होंगे कि welcome for Khelo India winter games, जो कि गुलमर्ग में खेली जाएंगी जम्मू कश्मीर। देखो ये पहला पॉइंट तो आपको ये याद रखना है, जो सिंपल सी बात है कि कहाँ पे होंगी, कौन सा एडिशन है इसका, तो ये थर्ड एडिशन है। तो ये थर्ड एडिशन विंटर गेम्स का कहाँ पे खेला जाएगा? जम्मू कश्मीर में खेला जाएगा। कब खेला जाएगा? तो ये अभी फिलहाल चल रहा है, तभी ये होर्डिंग्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं, आ रहे हैं। 10 से 14 फरवरी तक ये चलेगा गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। अब दो पॉइंट्स यहाँ पे याद रखना जो जम्मू कश्मीर के बच्चे हैं। पहला कि इसका मैस्कॉट कौन है, तो इसका जो मैस्कॉट है वो है स्नो लेपर्ड, ठीक है, जो कि हमारा हेरिटेज दिखाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो आपको खेलो इंडिया विंटर गेम्स के बारे में दो चीजें और पता होनी चाहिए। पहला, जम्मू कश्मीर में ये हो रहा है, सबसे पहली चीज, यहाँ पे टोटल 9 स्पोर्ट्स इवेंट्स होंगे। इसके अलावा टोटल 1500 के करीब करीब जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो जम्मू कश्मीर में आएंगे और यहाँ पे खेलेंगे। अगर आपसे बात की जाए कभी कि फर्स्ट एडिशन कहाँ पे हुआ था, किसका, खेलो इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं मैं, खेलो इंडिया विंटर स्पोर्ट्स की बात कर रहा हूं मैं। तो अगर कभी पूछा जाएगा कि पहला एडिशन कहां पे हुआ था खेलो इंडिया विंटर गेम्स का, तो ये आप लोग बताइए कि कहां पे हुआ था, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आ, <coughs> तो ये जो पहला एडिशन हुआ था 2020 में, ये भी आपका जम्मू कश्मीर में ही हुआ था, ठीक है। फर्स्ट एडिशन। सेकंड कहां पे हुआ था? सेकंड भी जम्मू कश्मीर में था और थर्ड भी जम्मू कश्मीर में ही होगा। और इसके अलावा ये जो टूर्नामेंट थी दोनों एडिशंस में टॉप किया गया था जे एंड के के द्वारा ही, और थर्ड एडिशन में भी उम्मीद ये है कि जे एंड के ही टॉप करेगा, बट आपको ये पता होना चाहिए। तो ये याद रखना कि तीनों एडिशन जम्मू कश्मीर में ही हुए हैं और दोनों ही एडिशन जो पहले वाले थे वो जम्मू कश्मीर ने ही जीते हैं विंटर गेम्स के, ठीक। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अभी हाल ही में आ, वानी जयराम जो है एक वेटरन सिंगर थे, पद्म भूषण से ये अवार्डी हैं, रह चुके हैं। आपको पेपर में देखो दो बार ही मैंने ये चीज बताई है कि जो कभी भी इस तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं तो पहला आपको ये पूछा जा सकता है कि जो वानी जयराम थी ये किस स्पोर्ट्स से, किस फील्ड से रिलेटेड थी। तो वानी जयराम किस फील्ड से रिलेटेड थी? ये सिंगर थी, इन्हें पद्म भूषण मिला था 2023, इसी साल इन्हें इससे सम्मानित किया गया था और इनका अभी रिसेंटली ही निधन जो है वो हो गया है। तो आपको यहाँ पे ये चीज को याद रखना है। आपसे ये इस बार इसका डेट भी पूछी जा सकती है कि अभी हाल ही में जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और जिनका रिसेंटली निधन हो गया है उनका नाम क्या था, तो उनका नाम है वानी जयराम। तो यहाँ पे याद रखना, इन्होंने 10,000 से ज्यादा गाने गाए हैं।
नेक्स्ट बात है, अभी हाल ही में third international day of human fraternity जो है ये ऑब्जर्व किया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। किस डेट को ये ऑब्जर्व किया जाता है? तो देखो ये जो डेट किसको किया जाता है, तो ये चार फरवरी को किया जाता है हर साल। इसका ये काफी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये थर्ड एडिशन था, अभी रिसेंटली शुरू हुआ। चार फरवरी को एक और इंपॉर्टेंट डे मनाया जाता है जो कि है वर्ल्ड कैंसर डे। ठीक है, वर्ल्ड कैंसर डे भी आपका चार फरवरी को ही मनाया जाता है। तो ये दोनों नोट कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए एक कैंपेन चलाया गया था 2022 से लेके 2024 तक। उस कैंपेन का नाम क्या था? उसका नाम था close the gap, close the care gap पहला। और अगर आपसे पूछा जाएगा कि इस साल 2023 की थीम क्या है, तो देखो थीम को भी याद रखना, थीम आपसे बहुत बार पूछी जाती है। कैंपेन की थीम वो थी close the care gap, uniting our voices and taking action. तो यहां पे ये चीज याद रखना, दोनों चीजें पूछी जा सकती है। कैंपेन का जो थीम था, जो कैंपेन चलाया जा रहा है दो साल का, उसका थीम भी यही था, और इसकी जो थीम थी इस साल की वो भी आपकी ऑलमोस्ट मिलती जुलती है, तो याद रखने में आपको आसानी हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट और यूटी है जिन्होंने लॉन्च करी है एक हेली टूरिज्म सर्विस जो फर्स्ट प्रीमियम हेलीकॉप्टर सर्विस होगी अंडर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, यानी कि पीपीपी मॉडल में। तो ये किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है गोवा के द्वारा। गोवा के जो सीएम है प्रमोद सावंत जी, इन्होंने अभी हाल ही में लॉन्च करा है पीपीपी मॉडल पे। अब पीपीपी मॉडल डायरेक्ट कई बार पूछा जाता है, ये होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल, इसके तहत ये लॉन्च किया गया है। आ, तो आपको पहला पॉइंट ये याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, name the Indian scientist who recently received the most distinguished scientist of the year award. काफी इंपॉर्टेंट होगा ये ये क्वेश्चन भी। अभी हाल ही में इंडियन अचीवर्स अवार्ड दिए गए हैं जिसपे आर वी प्रसाद जी को मोस्ट डिस्टिंग्विश्ड साइंटिस्ट का अवार्ड दिया गया है 2022 का। तो यहाँ पे याद रखना, अगर आपसे पूछा जाएगा कि आर विष्णु प्रसाद जी कौन है, तो ये फाउंडर और चीफ साइंटिस्ट है विष्णु प्रसाद रिसर्च सेंटर के, जिन्हें अभी हाल ही में अवार्ड दिया गया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इनको भी याद रखना। क्वेश्चन नंबर 27 की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा इन्होंने रिसेंटली अनाउंस करा which state tableau as the winner of of the first prize under best tableau of state UT participated in the Republic Day parade. देखो अभी एक पूरा जो है वो चलाया गया था, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यहाँ पे जो है अनाउंस करा है बेस्ट मार्चिंग कॉन्टिजेंट्स का। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि किसको मिला है ये, आ, तो ये एक ऑनलाइन वोटिंग करवाई गई थी। हम लोगों ने भी शेयर किया था कि हमारी जो स्टेट है उसको या यूटी जो है उसको यहाँ पे आ, वोट करवा के हम लोग करें, लेकिन जो एक्सपर्ट पैनल की अगर मैं बात करूं उनके द्वारा जो विनर है वो है उत्तराखंड का। ठीक है, पहला पॉइंट यहाँ पे ये याद रखना, जो एक्सपर्ट्स के द्वारा जो थे जिन्होंने ऑब्जर्व करा उनके द्वारा जो जीता गया है वो जीता है उत्तराखंड ने। ठीक है, इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाएगा उस समय तो वोटिंग के अकॉर्डिंग तो उत्तर प्रदेश चल रहा था, लेकिन जो विनर डिक्लेयर किया गया है एज पर एक्सपर्ट्स तो वो है उत्तराखंड। पहला पॉइंट उत्तराखंड का जो झांकी जिसको हम लोग अपनी लोकल लैंग्वेज में बोले जो निकाली जाई गई थी उस दौरान, तो उसमें उत्तराखंड को ये अवार्ड मिला है। साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि जो सीआरपीएफ के द्वारा किया गया था, एक सेकेंड रुकिएगा जी, जो सीआरपीएफ की मार्चिंग जो थी उनको भी बेस्ट मार्चिंग कंटिजेंट का अवार्ड मिला है। तो ये दोनों यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा। सीआरपीएफ अगर मार्चिंग में पूछा जाएगा और अगर आपसे पूछा जाएगा स्टेट के या यूटी में तो वहां पे थे उत्तराखंड। अगर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की बात की जाए तो इस समय उसके मिनिस्टर कौन है, वो है राजनाथ सिंह जी। तो ठीक है, यहाँ पे ये क्लियर है। नेक्स्ट बात है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी इंडियन क्रिकेटर है जिनको प्यूमा का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, आ, तो आपको बता दूं ये है हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर से पहले विराट कोहली भी ये रह चुके हैं, तो इन्हें अपॉइंट किया गया है प्यूमा का brand ambassador. Indian sports cricket team की अगर बात की जाए तो यहाँ पे याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आप लोगों को बार बार कहा है कि इस बार जी ट्वेंटी समिट जो है वो इंडिया में हो रही है और जितनी भी मीटिंग्स होंगी ये आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होगी। अभी हाल ही में पहली G twenty international financial architecture working group meeting हुई है, ये कहाँ पे कंडक्ट या कहाँ पे हुई है, तो ये करवाई गई है चंडीगढ़ में। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे आपको नाम याद रखने हैं। इंडिया की प्रेसिडेंसी में जहां तक चीजें होंगी आपको याद रखना है। इंडिया कब से लेके कब तक प्रेसिडेंट है, तो इंडिया 2022 से लेके दिसंबर नवंबर 30 तक 2023 के इंडिया के पास ये प्रेसिडेंसी जो है वो रहेगी और जितनी भी जी ट्वेंटी की मीटिंग्स होंगी वो सारी इंडिया में होंगी, तो ये याद रखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अब आज का लास्ट क्वेश्चन और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल ही में एक ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है all arms and services of Indian Navy, Indian Air Force, Central Arm Force, नॉर्थ बंगाल में करवाई गई है, इसका नाम क्या था? तो देखो यहाँ पे तोपची नहीं है, ये जो करवाई गई है ये है त्रिशक्ति प्रहार एक्सरसाइज। त्रिशक्ति प्रहार ये भी हाल ही में रिसेंटली करवाई गई थी। एम इसका यही था कि जो प्रैक्टिस होगी बैटल प्रिपेयर्डनेस में उसको लेके यहाँ पे जितने भी वेपन्स यूज होते हैं, इक्विपमेंट यूज होते हैं, उन सबको एक इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट में किस तरीके से यूज किया जाए, तो इसीलिए आर्मी, एयरफोर्स, सीएपीएफ सारे यहाँ पे थे। और अगर एक और चीज आपको बताऊं, इंडियन एयरफोर्स ने भी अपनी जो है एनुअल मेगा एक्सरसाइज, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था पूर्वी आकाश, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, इसको भी अभी हाल ही में कंडक्ट करवाया था दो साल के गैप के बाद। तो यहाँ पे ये दोनों नाम याद रखना, जो इंडियन एयरफोर्स की एक मेगा एक्सरसाइज होती है उसका नाम है पूर्वी आकाश, और जो ये एक ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज थी जो कि नॉर्थ बंगाल में हुई है तो उसका क्या नाम है, उसका नाम है एक्सरसाइज त्रिशक्ति प्रहार। तो ये थे हमारे फरवरी First वीक के कुछ Important Current Affairs जो हम लोगों को लगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो ये थर्टी करंट अफेयर्स हम लोगों ने डिस्कस किए हैं, लेकिन इसके अलावा जो सिक्सटी टू सेवेंटी क्वेश्चंस पूरे हफ्ते में जो हम इस वीडियो लेक्चर में कवर नहीं कर पाते उनको हम टेस्ट की फॉर्म में आप लोगों तक पहुंचा देते हैं। आप लोगों को डेली एक पीडीएफ मिलता है और महीने के एंड में एक मंथली मैगजीन देना भी हम लोगों ने आपको शुरू कर दिया। और इतनी मैं गारंटी लेता हूं कि अगर इस साल के क्वेश्चन आएंगे करंट अफेयर्स के तो वो इस दोनों टॉपिक्स के बाहर से नहीं हो सकते। और जो बच्चे भी कोर्स लेना चाहते हैं या कोई चीज़ लेना चाहते हैं, आप लोग कोड यूज़ कर लीजिएगा, आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। दीजिए इजाजत, have a nice day, bye bye, take care.